नमस्कार दोस्तों एस्बी न्यूज इंडिया के डिजिटल पैनल आपके अपने फेस्बुक पेज यूट्यूब चैनल अम्रीज बाल्यान पर आप सबका हर्दिक स्वागत है भिधन्दन है पूर्गोशित कारिकरम के तहत आज मुझा फणर की सड़कों पर हजारों ट्रैक तो चोधिर साब आज किस मकसद के लेकर यह अगस्त क्रांती टेक्टर मार्च है एंग्जीटी से ट्रैक्टर बाहर हो जो दस साल पुराणे है जो सरकार ने पॉलिसी बदली तो एंग्जीटी से इसको बाहर निकल ला जाए है जो फसलों का नुकसान है उसकी भरपाई हो सब्सक्राइब तो भी सरकारों की जो पॉलिसी है वो समझ से परहे हैं यह हमारे सारे इश्यू है गन्ना भुगतान है सब्सक्राइब कानुन कि देश में लाग भुगतान है लेकिन घरों को जो अक्षती है उसका पूरे जिले का मौजा लगव बैठ रहा है आट लाग रुपे सरकार की नेजर में अब आट लाग में ज़्यादा पैठ लाग दिखेंगे अमेरिकन डोलर हो उन्हें यह निवता कि इंडियन करेंसी में या फोरन करेंसी में है आट लाग रुपे जो घरो का नुक्सान है फसलों का नुक्सान है उसका है तो यह सब आम जंता को समझना चाहिए वह सब कि दोजार चोवीस नजदीक आ रही है आज आपने ट्रेक्टर मार्च निकाला ट्रेलर था गया जो आपकी तरफ देखते हैं कि हाँ चोदरी साब कुछे सारा करेंगे उनके लिए क्या संदेश दोगए तो सबस्मझेए नहीं समझदार ने तक अ कि झौनाव सब्साड़ नहीं चाहिए कंश में और बड़ा किसान मॉंवमेंट देखने के लिये मिल सकता है विसमें में MSP के लिए बड़े किसान आंदोलों की जोड़त है कि MSP के सवाल को है अब 10 साल पुराने टेक्टर यह खड़े वह यह तुटेंगे टेक्टर बहुत टेक्टर इसमें के दस साल पुराने होगे लेकिन एंजिटी का कानून में यह टेक्टर खतब होगे इनका रेजिस्ट्रेशन खतब होगे तो कैसे काम से लगा कोण आदम है कि जो टेक्टर को बदल दगा दस साल में लेकिन तोड़ वोड की राजनिती देश में शुरू होगी नूमेवात के दंगे उसी के जलक मानने जा रहे हैं हाँ तेरा तैइस तो है ने तेरा तैइस का पड़ देना से याम जंता को यह यह तेरा तैइस के दंगे लेकिन अब नहीं लोग लड़ेंगे जो भारतिये लोग हैं वो हिंदू हो मुसल्मान हो सिखो वो नहीं लड़गा लेकिन जो नागपुरिया विचार धारस है वो जरूर लड़गा क्योंकि तोड़ फोड़ की राजनिती वहां पर सिखाई जाती हैं उसी पर ही वे काम कर अरेव पार्ट्री को तोड़ते हैं संगठनों को तोड़ते हैं लोग को तोड़ते हैं उनके परिवारों को तोड़ते हैं जगडा करवाते हैं वो इसी तरह का उनको पार्ट पड़ा जाता है मिवात दंगों के बाद से जाट समाज को उक्साने के बड़ी कुशिस हो रही एक कॉम्मिनेट्री को बदराम करने की एक बड़ी साजिस है यह जाट तो मुसलमान भी है यह तो यह लड़ाई बीड़ाई तो छोड़ रखी और ना यह कभी लड़े यह तो अखों के लिए तो लड़ते हैं और सब लोग को साथ लेका चलते हैं अकेले से कभी कोई कुछ नहीं होता और जो कह रहे हैं एक विरादरी को बदराम करने की एक बड़ी साजिस है मेवात में दंगों के बाद में अब किसान संगठन भी सामने आया है उन्होंने काया कुछ संगठन ने एलान किया था कि मुसलिमों का बहिश्का करने का अब किसान संगठन सामने आ रहे हैं कि वह बीच मखड़ें कोई नहीं वह करता मुसलमान विदो किसानी है यह किसी किसान संगठन को किसी नहीं ताकत दे दीको किसी एक व्रादरी का या किसी उसका वह करता है कि यहां सीव चौंप फूल बेचने वाले हैं यह कौन है इनका भी एक बार था बता कर लो अब भगवान सीव पर चड़ते हैं इनकी खेत्ति करने वाला कौन है मूर्थी बुनाने वाले कौन है यह बाटने का काम करा जारा सब के आप अपने काम में देश में वोट कैसे मिलेगी उस पर रिसर्स चल रहा रिसर्स में यह जगडा करवा कर जादा वोट मिल जाएगी तो यह जगडा करवा देगी इनसे बच करेना पड़ागा बड़ा संकेत किसान नेता चोधरी राकेश्टिकेत दे रहे हैं नुह मेवाद दंगो को लुपी को उन्हें बड़ा ब्यान दिया उन्होंने कहा कि किसान हर तबके में हैं और 2013 में जो परियोग भी का यहां सफल हुआ था वैस्ट यूपी में 2023 में नुह मेवाद में वही परियोग दोलाने की कोशिस की गई है लेकिन लोग अब सजेत है माहूल नहीं पिगड़न दिया जाएगा